हमेशा मैं आपके साथ रेमेडीज़ का रिव्यू शेयर करती हूँ, लेकिन आज मैं रेमेडी लेकर आई हूँ जिसका मैं लास्ट में आपको लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगी, तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहना। मैं छोटी si Rasoi में मैं बबीता एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका। तो शुरू करते हैं आज की रेमेडी। मैंने एक ग्लास पानी ले लिया है यहाँ पर और मैं लोहे की कढ़ाई में इसको डाल दूँगी और एक चम्मच मैंने यहाँ पर चाय पत्ती डाली है और तीन डाली है मैंने यहाँ पर लौंग और एक चम्मच ले रही हूँ मैं यहाँ पर आंवले का चारकोल। मैंने आंवले को रोस्ट कर लिया था, अच्छे से उसको काला कर लिया था, फिर उसमें थोड़ा सा टुकड़ा दालचीनी का डालकर उसको पीस लिया था, वही पाउडर मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच। और अभी हम इस पानी को अच्छे से पका लेंगे कम से कम पाँच से सात मिनट, जब तक ये इसकी क्वांटिटी थोड़ी कम नहीं हो जाती है। ये अच्छे से पक गया है और पानी बिल्कुल काला हो गया है। हमारे जो हमने लौंग डाली थी वो भी फूल गई हैं। आप चाहें तो लौंग को पीस कर भी या कूट कर भी डाल सकते हैं। अभी मैं इस पानी को छान लूँगी और फिर मैं इसमें मेहंदी मिक्स करूँगी। लौंग आपने सुना होगा कि जब हम हाथों पर भी मेहंदी लगाते हैं तो लौंग के धुएं से या लौंग के तेल का इस्तेमाल करते हैं मेहंदी को अच्छा कलर देने के लिए। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ मेहंदी, तीन से चार चम्मच मैंने ली है। आप जितना भी आपके बालों के लिए सफिशेंट हो आप ले सकते हैं। थोड़ा सा डाल रही हूँ मैं यहाँ पर कॉफ़ी पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स करके मैं मिक्स करूँगी इसको उस पानी से जो हमने अभी पानी तैयार किया था, और इसको छोड़ दूँगी मैं छः से सात घंटे के लिए लोहे की कढ़ाई में। ये DIY मेरी दीदी ने मुझे एडवाइस की थी और मुझे इसका अच्छा रिज़ल्ट मिला, तो मुझे लगा आपके साथ मुझे ये शेयर करनी चाहिए। मैं मेहंदी भिगो कर रख दूंगी, आप इसको पाँच से छः घंटे के लिए ज़रूर भिगो कर रखें लोहे की कढ़ाई में या तवे पर। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई या तवा नहीं है तो आप उसमें चार से पाँच कील भी डाल सकते हैं, तो उससे भी आपका मेहंदी का कलर जो है काला हो जाएगा। मेरे पास जब मेहंदी घोलने के लिए लोहे का बर्तन नहीं था तो मैं मेहंदी में ऐसे ही कील डाल दिया करती थी, तो उससे भी बहुत अच्छा कलर आता था। अगर आप मेहंदी दिन में भिगो रहे हैं तो दो से तीन घंटे बाद उसको हल्का हल्का चला दें, तो जिससे बहुत जल्दी कलर आएगा। ये देखिए मेरी मेहंदी कितने अच्छा कलर आ गया है। अगर आप रात में भिगो रहे हो तो सुबह जब उठते हो तो उसको एक बार अच्छे से मिक्स कर दें और फिर उसको वैसे ही फैला दें और उसके बाद उसे लगाएं तो बहुत अच्छा कलर आएगा। अभी मैं बालों पर लगाऊंगी, ये मेरे ही बाल हैं जिस पे मैं हमेशा एक्सपेरिमेंट करती हूँ, तो मैंने अच्छे से इनको धो लिया है। अभी इस पे मैं मेहंदी लगाऊंगी और फिर आपको दिखाऊंगी कि इसका रिज़ल्ट कैसा मिला। अगर आप पहले से ही हमारे चैनल पर हो तो आपको पता ही होगा कि मैं आपके साथ रेमेडी का रिव्यू शेयर करती हूँ। तो मैं अगर आपके साथ कोई रेमेडी शेयर कर रही हूँ तो उसका प्रूफ तो मुझे दिखाना ही पड़ेगा आपको, तो मैं वो भी आपको दिखाऊंगी। बालों में दो बार शैम्पू करके भी दिखाऊंगी। तो मैं इसको लगा कर रख दूंगी दो घंटे के लिए। अभी पाँच बजे हैं, फिर सात बजे मैं इनको वॉश करूँगी। तो आप देख सकते हैं। मेहंदी लगाए दो घंटे हो गए हैं। अभी मैं आपको वॉश करके दिखाऊंगी। मैंने इसको फॉइल में लपेट के रख दिया था क्योंकि जब हम मेहंदी लगाते हैं तो थोड़ा मॉइस्चर बालों में होना ज़रूरी है। तो अगर मैं इनको खुला छोड़ती तो ये सूख जाते, तो मैंने इसलिए फॉइल में, एल्यूमिनियम फॉइल में इसको फोल्ड करके रख दिया था। अभी मैंने उसको वॉश कर लिया है, मेहंदी अच्छे से साफ़ हो गई है और बालों का कलर बिल्कुल काला हो गया है। तो आप ये देख सकते हो कि बाल कितने काले हो गए हैं। एक बार मैं आपको साफ़ पानी में वॉश करके दिखा देती हूँ, कलर बिल्कुल नहीं निकल रहा है। लेकिन हमारी बात यहीं ख़त्म नहीं होती है, मैं अभी आपको इसमें शैम्पू भी करके दिखाऊंगी, क्योंकि भाई रेमेडी का रिव्यू करते हैं तो अपनी ही रेमेडी को अगर अच्छे से प्रूफ करके ना दिखाएं तो वो तो बेईमाना होगा। तो अभी मैं इसको वॉश कर लिया है मैंने, अभी मैं इसको शैम्पू करके दिखाऊंगी, एक बार नहीं दो बार। ये देखिए बाल एकदम काले हो गए हैं। और अब मैं आपको ये दिखाऊंगी कि ये पहले कैसे थे। मैंने जो दूसरे रखे हुए थे तो ये देखिए ऐसा कलर था और इनका अभी ये कलर हो गया है। तो लेकिन मैं आपको ये ज़रूर बोलना चाहूँगी, अगर आप अपने बालों पर लगा रहे हो ये मेहंदी, तो आप जब शैम्पू करते हो तो शैम्पू से पहले आप थोड़ा सा बालों में तेल ज़रूर लगाएं। आज अगर आपने मेहंदी लगाई है तो आप नेक्स्ट डे शैम्पू करें, क्योंकि मेहंदी है हाथों से भी जाती है तो बालों से भी जाएगी। तो पहले अगर आप तेल लगाते हो तो उससे वो कम निकलेगी, लेकिन क्योंकि हमने इसमें लौंग मिलाई है तो उतना जल्दी भी यह हमारे बालों से नहीं निकलेगी। अभी ये देखिए एक बार शैम्पू कर लिया है, बाल अभी भी हमारे काले हैं। अभी सेकंड टाइम मैं आपको शैम्पू करके बताऊंगी। बालों में थोड़ा सा कलर हल्का होगा लेकिन पूरी तरह सफ़ेद नहीं होंगे। अगर आपके बाल बहुत सफ़ेद हैं तो आप वन मंथ तक एवरी वीक लगाएं और जब आपके बालों पर अच्छा सा कलर आ जाए तो आप इसे पंद्रह दिन में भी लगा सकते हैं। और अगर आपके बाल बहुत कम सफ़ेद हैं तो आप इसको पंद्रह दिन में एक महीने में भी एक बार लगा सकते हैं। तो ये आपके बालों को रंग भी देगा, हेल्थ भी देगा और जल्दी से इसका कलर निकलेगा भी नहीं। तो अगर वीडियो पसंद आई और यूज़फुल लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर देना और, और भी इस तरह की वीडियो हमारे चैनल पर विजिट कर कर देख सकते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए thank you.